नमो नमः छात्रों, aas vidyalaya के aas vidyalaya से Sanskrit की इस कक्षा में आपका हार्दिक स्वागत है, खास तौर से कक्षा नौवीं के छात्रों का। तो छात्रों, पूर्व की कक्षाओं में हम लोगों ने लौह तुला के विषय में चर्चा की। लौह तुला अर्थात लोहे की तराजू, और इस तराजू में छात्रों आपको बताया गया, लोहे की तराजू में के इस अध्याय में आपको बताया गया कि दो मित्र रहते हैं, जो एक मित्र अपनी पूर्वजों के द्वारा कमाई हुई संपत्ति को दूसरे मित्र के पास रखकर जाता है, तो उसको उस पर लालच आ जाता है और उसके तराजू को छुपाकर वो कहता है कि उसका चूहे खा गए। तो उसके अब दूसरा जो मित्र है वो उससे बदला लेता है, उसको छोड़ता नहीं है छात्रों, और बदले में उसके बच्चे को कहता है कि बाज पक्षी द्वारा तुम्हारा बच्चा हर लिया गया। और दोनों झगड़ते हुए न्यायालय में पहुंचते हैं और न्यायालय में उनका सलाह मशवरा के द्वारा में उन दोनों को दोनों की वस्तुएं वापस होती है और दोनों संतुष्ट होकर अपने अपने घर को जाते हैं। तो छात्रों, यह कथा जो थी वो प्रसिद्ध लेखक विष्णु शर्मा द्वारा रचित पंचतंत्र नामक कहानी से ली गई थी। और तो छात्रों, इस रोचक कहानी को पढ़ने के बाद उसके ऊपर आधारित कुछ प्रश्नोत्तर हैं जिसको हम लोग आइए देखते हैं। क्लास नाइन Sanskrit अष्टमा पाठा लौहतुला का पंचमा भागा, अभ्यास माला भाग एक। पहला क्वेश्चन देखिए छात्रों, ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन के आंसरों को। पहला, अधोलिखिता नाम प्रश्नानाम उत्तराणि Sanskrit भाषा लिखत, यानी नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर को आपको Sanskrit भाषा में देने हैं। तो पहला प्रश्न देखिए, देशांतरम गंतुम इच्छाम वणिक पुत्रः किम व्यचिंत्यत। देशांतरम यानी दूसरे देश को, गंतुम इच्छम यानी जाने की इच्छा रखता हुआ, वणिक पुत्र यानी व्यापारी का पुत्र, किम व्यचिंत्यत यानी क्या सोचने लगा। तो क्या सोच रहा था, देखिए आंसर छात्रों। देशांतरम गंतुम इच्छन वणिक पुत्र व्यचिंत्यत यत यस्मिन् देशे स्ववीर्यता भोगाः भुक्ताः तत्र विभवहीना यः वसेत् स पुरुषाधमः। यानी वह दूसरे देश को जाने से पहले वणिक पुत्र सोच रहा था कि जिस देश में अपने कर्मों का भोग करते हुए भी हम लोग धन से हीन रहते हैं, तो वह पुरुष जो है अधम पुरुष है, यानी नीच पुरुष है।
तो नाउ दूसरा क्वेश्चन छात्रों, स्वतुलम याचमानम जीर्ण धनम श्रेष्ठी किम अकथयत, यानी उसकी तुला को याचमानम जीर्ण धनम श्रेष्ठी, जो याचमानम था, जीर्ण धन था, वह सेठ क्या कहता है? तो स्वतुलम याचमानम यानी उसकी तुला, यानी अपनी खुद की तुला को, तुला यानी तराजू को मांगने पर जीर्ण धन नाम का सेठ क्या कहता है? तो स्वतुलाम याचमानम जीर्ण धनम श्रेष्ठी अकथयत यत तुला मुष्कई भक्षिता, यानी अपनी तुला को जब याचमानम किया गया यानी मांगा गया जीर्ण धन सेठ, सेठ के द्वारा, तो उसने कहा कि तुम्हारी तुला जो है वो मूषकों के द्वारा खा ली गई, मूषक यानी चूहों के द्वारा खा ली गई। जीर्ण धना गिरी गुरु, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए छात्रों, जीर्ण धना गिरी गुहा गुहा द्वारम कया आच्छाद्य गृहमागतः। जीर्ण धना यानी जीर्ण धन, गिरी गुहा द्वारम यानी गिरी यानी पर्वत की गुफा कोई द्वार को क्या आच्छाद्य यानी किसके द्वारा आच्छाद्य यानी ढककर गृहमागत यानी घर को आया। तो जीर्ण धन गुफा को किसके द्वारा ढककर आया था? बड़ी सी चट्टान के द्वारा, बड़े से पत्थर के द्वारा। तो आंसर हुआ जीर्ण धना गिरी गुहा द्वारम बृहत्शिलिया आच्छाद्य गृहम आगता, यानी जीर्ण धन जो था वो पर्वत की गुफा के द्वार को बड़े से पत्थर के द्वारा आच्छाद्य यानी ढककर घर को वापस आया। नाउ नेक्स्ट वन, स्नानांतरम पुत्र विषय पृष्ठा वणिक पुत्र श्रेष्ठनम किम उवाच, यानी स्नानांतरम यानी स्नान करने के बाद पुत्र विषय यानी पुत्र के विषय में पृष्ठा यानी पूछकर वणिक पुत्र यानी वणिक पुत्र यानी व्यापारी के पुत्र ने श्रेष्ठिनम किम उवाच यानी सेठ को क्या बोला। तो स्नानांतरम पुत्र विषय पृष्ठा वणिक पुत्र श्रेष्ठिनम उवाच यत नदी तटात शिशु श्येनेन हृता, मतलब स्नान के बाद पुत्र के विषय में स्नान से लौटे हुए पुत्र के विषय में पूछा वणिक पुत्र से सेठ ने, तो क्या बोला वणिक पुत्र ने? उवाच श्रेष्ठिनम उवाच यत नदी तटात यानी जो नदी तटात से शिशु हेनेन शेनेन हृता, यानी वणिक पुत्र ने सेठ को बोला कि तुम्हारा जो पुत्र था वो नदी के तट से बाज के द्वारा हरण किया, हिरता यानी हरण किया गया, यानी यानी बाज के द्वारा। तो बाज कौन है? पक्षी है, तो बाज पक्षी के द्वारा बच्चा हरण किया गया। नाउ नेक्स्ट देखिए छात्रों, धर्माधिकारी भी जीर्ण धन श्रेष्ठिनो कथम संतोषितो। धर्माधिकारी यानी जो कोर्ट के न्यायालय के जो धर्म वो जज होते हैं उनको धर्माधिकारी पुराने समय में कहा जाता था। तो धर्माधिकारी भी जीर्ण धन श्रेष्ठिनो कथम संतोषितो, यानी धर्माधिकारी ने जीर्ण धन श्रेष्ठिनों को किस प्रकार संतोषित किया यानी संतुष्ट किया। तो धर्माधिकारी भी जीर्ण धन श्रेष्ठिनो परस्परम संबोध्य तुला शिशु प्रदानेन संतोषितो, यानी धर्माधिकारी जीर्ण धन और श्रेष्ठिनों दोनों को परस्पर संबोध यानी आपस में समझाकर तुला और शिशु यानी तराजू और बच्चा दोनों एक दूसरे को प्रदान करके संतोषितो यानी संतुष्ट किया। नाउ छात्रों क्वेश्चन नंबर टू देखिए, रेखांकित पदानि अधिकृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। तो रेखांकित पदानि अधिकृत्य यानी जो अंडरलाइन वर्ड है उनको देखते हुए आपको प्रश्न निर्माण करना है। आपकी बुक में स्थूल पदानि अधिकृत्य लिखा है तो स्थूल यानी मोटे अक्षरों को देखते हुए आपको क्या करना है, उनके प्रश्न निर्माण उन अक्षरों के बनाने हैं। परंतु हम यहाँ पर आपको शो नहीं कर सकते मोटे अक्षर, तो इसलिए हमने अंडरलाइन यानी रेखांकित पदानि अधिकृत किया है उन्हीं को। अगला क्वेश्चन देखिए छात्रों, जीर्ण धना विभव क्षयात् देशांतरम गंतुम इच्छन व्यचिंत्य, यानी जीर्ण धना किसके कारण दूसरे देश को जाने के लिए सोच रहा था? विभव क्षयात् यानी धन के अभाव से दूसरे देश को जाने के लिए सोच रहा था। तो यहाँ पर जीर्ण धना में अंडरलाइन है, तो यानी कौन धन की कमी के कारण दूसरे देश को जाने को था, तो कहा आंसर आएगा। ठीक है, तो कहा विभ्यक्षयात् देशांतरम गंतुम इच्छम व्यचिंतत और क्वेश्चन मार्क। छात्रों प्रश्न निर्माण में ऑलवेज याद रखिएगा, प्रश्न मेकिंग करते समय हमको क्वेश्चन का मार्क जरूर डालना, नहीं तो हमारा नंबर कट जाएगा पूरा का पूरा। नाउ सेकेंड वन, श्रेष्ठिना शिशु स्नानोपकरणमादाय अभ्यागतेन सह प्रस्थिता, यानी श्रेष्ठिना शिशु यानी सेठ के बच्चे को स्नान के उपकरण को लेकर अभ्यागतेन यानी अतिथि जो था अतिथि के साथ प्रस्थिता यानी चला गया। तो सेठ का बच्चा जो है वो स्नान के उपकरण लेकर अतिथि के साथ गया। तो अभ्यागतेन में अंडरलाइन है, तो अभ्यागतेन के लिए आंसर आएगा केन। तो आंसर हो गया श्रेष्ठिना शिशु स्नानोपकरणमादाय केन सा प्रस्थिता क्वेश्चन मार्क, यानी सेठ का बच्चा स्नान के उपकरण लेकर किसके द्वारा या किसके साथ गया? नाउ नेक्स्ट वन, श्रेष्ठी उच्च स्वरेण उवाच भो अब्रह्मण्यम अब्रह्मण्यम। अब भो अब्रह्मण्यम में क्या है? अंडरलाइन है। तो श्रेष्ठी यानी सेठ उच्च स्वरेण उवाच यानी ऊंचे स्वर में बोला। तो क्या बोला? भो अब्रह्मण्यम में अंडरलाइन है तो भो अब्रह्मण्यम की जगह में छात्रों किम आएगा। तो श्रेष्ठी उच्च स्वरेण किम उवाच। नाउ नेक्स्ट वन, सभ्यै तो परस्परम संबोध्य तुला शिशु प्रदानेन संतोषितो। यानी तो यहाँ पर तुला शिशु प्रदानेन में अंडरलाइन है। तो सभ्यई तो परस्परम संबोध्य यानी सभ्य पुरुष ने उन दोनों को आपस में समझाकर तिला शिशु प्रदा तुला शिशु प्रदानेन में अंडरलाइन है तो उसकी जगह में आएगा केन संतोषित। तो सभ्य यानी उन दोनों को परस्पर को संबोध करके यानी समझा बुझाकर किस क्या क्या समर्पित किया या किसके द्वारा संतोषित किया या संतुष्ट किया, तो किसके द्वारा? तुला और शिशु दोनों को प्रदान कर। नौ छात्रों क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए। अधोलिखितानां श्लोकानाम अपूर्णोन्वया प्रदत्ता पाठमाधृत्य तम पूर्यत। यानी अधोलिखित नीचे लिखे गए श्लोक को अधूरे हैं उनके अन्वय, उसको आपको पाठ के आधार पर उसको पूरा करना है। तो पहला देखिए, यत्र देशे अथवा स्थाने डैश भोगाः भुक्ताः डैश विभवहीना यह वसेत न सा पुरुषाधमा। तो यहाँ पर आपका क्या क्या आ रहा है उसका आंसर देखिए। यत्र देशे अथवा स्थाने स्ववीर्यतः भोगा भुक्ताः तस्मिन् विभवहीना या वसेत स पुरुषाधमा। नाउ सेकंड वन, राजन यत्र लौ सहस्रस्य डैश मुष्काः डैश तत्र शेना डैश हरेत अत्र संशयाना। तो इसका क्या होगा छात्रों? राजन यत्र लौ सहस्त्र से तुलाम अन्वय है छात्रों, तो अन्वय आपको बताया है मैंने, उसी को देखते हुए आपको यहाँ पर फिलअप करना है। तो राजन यत्र लौ सहस्त्र से तुला मुष्का खादंती तत्र शेना बालका हरेत अत्र संशयाना, इसमें कोई संदेह नहीं है। ठीक है छात्रों, तो यह अध्याय यहाँ पर समाप्त होता है। आपको आज तीन क्वेश्चन आपने पढ़े इस भाग में। पहला Sanskrit भाषा में उत्तर दो, दूसरा रेखांकित पदों के आधार पर प्रश्न निर्माण करना है और तीसरा अधूरे अन्वय को पूर्ण करना था पाठ के आधार पर। तो छात्रों इन सब चीजों में अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप aas vidyalaya के ऐप्स को लाइक करके क्वेरी में जाकर अपना डाउट पूछ सकते हैं। मैं आपका जवाब जल्द से जल्द दूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद छात्रों, नमो नमः।